हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं g-parameters में। g-parameters मतलब इनवर्स Hybrid parameters. इनको याद करने पहले सबसे पहले मैं बताता हूँ इसको ट्रिक याद करने की। देखो, अगर h parameters याद है तो g-parameters याद करने की जरूरत नहीं है। देखो, मैं यहाँ पर लिखता हूँ जी पैरामीटर, h parameters पहले, इसी से मैं बताऊंगा कि, कि g-parameters को कैसे बनाया जाता है, ठीक है। एच वन वन होता था यहाँ पे, यहाँ पे होता था I one, H one two, यहाँ पे V two, H two one, I one और H two two V two. ये होते थे हमारे H parameters. अगर मैं इसमें रिप्लेस कर दूं, रिप्लेस वी बाय आई, तो मेरा बन जाते हैं जी पैरामीटर। जहां जहां वी है वहां पे आई कर देना, ठीक है, जहां जहां आई है वहां पे वी कर देना। तो क्या करेंगे, देखो यहाँ वी है तो आई कर दो, तो ये हो जाएगा I one. अब पैरामीटर जी के लिए लिख रही है तो जी वन वन, ठीक है, आई, आई को मैंने वी से रिप्लेस करना है, ये हो जाएगा अगला जी वन टू, ठीक है। याद करने ही मैं ट्रिक बता रहा हूँ। वी को आई से रिप्लेस करना यानी आई टू, ऐसे आई को वी से रिप्लेस करना तो ये we to हो जाएगा, ये हो जाएगा जी टू वन, आई को वी से रिप्लेस करो, नेक्स्ट जी टू टू, और यहाँ पे वी को आई से रिप्लेस करो। ये हो गए हमारे g-parameters, ठीक है। अब इन्हीं की वैल्यू हमें निकालनी है इसमें, तो कैसे निकालेंगे? सबसे पहले क्या करते हैं, इसको यहाँ पर लिखते हैं V one I one V two I two, ठीक है। फिर क्या इस, इसका करेंगे, क्या लेंगे हम, लाप्लास ट्रांसफॉर्म, ठीक है। तो इसके लिए इंडक्टर के लिए मैं बता दूं, इंडक्टर के लिए होता है एस एल, ठीक है, फॉर इंडक्टर। तो ये कितना हो जाएगा, एस इंटू वन, ये आ जाएगा एस। रेजिस्टेंस के लिए वही रहता है, और कैपेसिटर के लिए होता है वन अपॉन एस सी, ठीक है, सी की वैल्यू वन है तो ये कितना हो जाएगा वन अपॉन एस। तो हमें ये वाली वैल्यू निकालनी है, तो इस वाले टर्म में हमें इनको लिखना है, ठीक है। तो मैं इसमें इसमें ये I one current आ रही है, आई ये आई टू करंट है, तो इसमें कितनी करंट जा रही होगी, I one plus I two. इस वाले इसमें मैं के वी एल लगाता हूँ, तो वी वन इक्वल्स टू कितना आ गया, V one equals to I one into S या S into I one plus I one plus I two into one, ठीक है। यहाँ से हमें पहली वैल्यू क्या चाहिए, यहाँ पे ध्यान से देखो, I one की वैल्यू वी वन और we to के टर्म में चाहिए। यहाँ पे I one भी है, वी वन भी है, आई टू भी है, तो मैं I one की वैल्यू निकालता हूँ। यहाँ से क्या आएगी, वी वन इक्वल्स टू आ गया, I one वालों के एक पास किया और आई टू को मैं इधर ले आया, S plus one I one. तो मैंने यहाँ से लिया I one का मैं divide, sorry S plus one का मैं डिवाइड कर देता हूँ, तो मेरा क्या आएगा one plus S plus one V one minus S plus one I two, ठीक है। तो यहाँ से इसको कंपेयर करो, जी वन वन कितना आ गया, वी वन का coefficient one upon S plus one, और जी वन टू कितना आ गया minus one upon S plus one, ठीक है। नेक्स्ट इसी तरह से इधर से इक्वेशन बनानी है, वी टू का टू मैं इधर से के वे लगा रहा हूँ, तो I two into this plus के ये, तो वी टू इक्वल टू कितना हो जाएगा I two one by S multiply by I two plus I one plus I two, ठीक है, इतना आएगा। हमारी रिक्वायरमेंट क्या, वी टू हो, वी वन हो, आई टू हो, वी टू भी है हमारे पास और क्या है आई टू भी है। आई वन, आई वन की हमें रिक्वायरमेंट नहीं है, आई वन की मैं वैल्यू निकाल चुका हूँ, ये रही, इसको मैं यहाँ पे सिंपल पुट कर दूंगा, ठीक है। तो वी टू इक्वल टू कितना आ गया, यहाँ से इसको तो मैं एक पास कर लेता हूँ, one upon S plus one I two वालों को, I one की वैल्यू कितनी है one upon S plus one V one minus one upon S plus one I two. तो वी टू इक्वल टू कितना आ गया one upon S plus one V one, I two वालों को एक पास किया, कितना आ गया one upon S plus one minus one upon S plus one I two, ठीक है। तो वी टू इक्वल टू कितना आ गया one upon S plus one V one, LCM लिया तो इसका एस एस प्लस वन आ गया, ठीक है। यहाँ पे एस प्लस वन से मल्टीप्लाई, यहाँ पे कितना हो जाएगा ये एस स्क्वायर प्लस एस, और यहाँ पे एस से मल्टीप्लाई, तो एस से एस कैंसिल, यहाँ पे कितना बचा हुआ फिर वी टू इक्वल टू कितना आ गया one upon S plus one V one, ऊपर बचा S square plus S plus one, नीचे बचा S S plus one I two, ठीक है। इसको इससे कंपेयर करो सेकंड इक्वेशन से, जी टू वन आ गया हमारा, जी टू वन आ गया one upon S plus one, और जी टू टू आ गया हमारा S square plus S plus one upon S S plus one, ठीक है। तो ये आ गए हमारे g-parameters, ठीक है। अब क्या करते हैं, मैं इसको अगर लिखना तो मैट्रिक्स फॉर्म में भी लिख सकते हैं, तो कैसे लिखेंगे मैट्रिक्स फॉर्म में, मैंने बताया पहले, सबसे पहले G one one then G one two, one upon S plus one minus one upon S plus one, one upon S plus one minus one upon S plus one, one upon S plus one, S square plus S plus one, S S plus one, ठीक है। तो ये हो गए हमारे g-parameters, ठीक है। I hope आपको ये समझ आए होंगे। बस मैंने याद करने का तरीका बता दिया, h parameters याद कर लो, उसके बाद g-parameters करने की याद जरूरत नहीं है। ऐसे ही देखो जेड पैरामीटर्स याद कर लो, फिर वाई पैरामीटर्स याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जेड में भी क्या होता है, वी की जगह आई रिप्लेस कर दो तो वो वाई पैरामीटर्स बन जाते हैं, ठीक है।
तो आई होप ये आपको समझ आया होगा। इस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आ, इसी g-parameters की नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ। Okay, thank you.